गर्मी के मौसम में कौन-कौन से फल खा सकते हैं किडनी रोगी? गर्मी का मौसम आ चुका है और धीरे-धीरे गर्मी अपनी रफ्तार पकड़ रही है। इस चिलचिलाती धूप से लोग परेशान होने लगते हैं और कई लोगों का तो स्वास्थ्य भी खराब होने लगता है। तो इस गर्मी के मौसम से बचने के लिए अक्सर लोग अपने आहार में ठंडी चीज़ों को शामिल कर लेते हैं, जिसमें से कुछ तो स्वास्थ्यवर्धक होती हैं, लेकिन कई चीज़ें आपके स्वास्थ्य को खराब भी कर सकती हैं। अब अगर इस गर्मी में बात फलों की करें तो कई ऐसे फल हैं जो आपको गर्मी के इस मौसम में स्वस्थ रखते हैं, पर किडनी के मरीज सभी फलों को अपनी डाइट में शामिल नहीं कर सकते, इसलिए उन्हें गर्मी के इस मौसम में कुछ ही फल दिए जा सकते हैं। तो कौन से हैं ऐसे फल जो गर्मियों के मौसम में किडनी के मरीजों को दिए जा सकते हैं, आइए जानते हैं। नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे best kidney diet channel stop kidney dialysis में, जहां हम आपको हमेशा किडनी और किडनी डाइट से जुड़ी कई जरूरी जानकारी देते हैं। और आज हम बड़े ही खास विषय पर बात करने वाले हैं। तो चलिए बिना समय खराब किए अपने विषय को आगे बढ़ाते हैं। लेकिन इससे पहले जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वह जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें। गर्मी के इस मौसम में अपनी डाइट में फलों को शामिल करना काफी फायदेमंद होता है। और अगर बात किडनी के मरीजों की करें तो किडनी के मरीज अपनी डाइट में कुछ ही फल खा सकते हैं, क्योंकि उन्हें अक्सर ऐसी चीजों का सेवन पूरी तरह वर्जित होता है जो उनके शरीर में क्रिएटिनिन के स्तर को बढ़ा सकती हैं। इसलिए उन्हें फल भी वही खाने चाहिए जो उनकी डैमेज किडनी को नुकसान ना पहुंचाएं। आइए जानते हैं कौन से हैं ये फल। अस्सी प्रतिशत पानी से भरा सेब जो खाने में जितना स्वादिष्ट लगता है उससे कहीं ज्यादा आपके स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होता है। सेब गर्मी के मौसम से बचने के लिए एक ऐसा फल है जो आपके शरीर में पानी की कमी को दूर करता है, साथ ही ये आपकी किडनी को भी डिटॉक्स करता है। और इस फल की एक खास बात यह है कि किडनी के मरीज इसको अपनी रोजाना की डाइट में शामिल कर सकते हैं। इसके साथ ही किडनी के मरीज इस गर्मी के मौसम में अपनी डाइट में बेरीज को शामिल कर सकते हैं। गर्मी के मौसम में बेरीज का सेवन आपकी किडनी के लिए काफी फायदेमंद माना जाता है। इससे आपका इम्यून सिस्टम मजबूत बना रहता है, जिससे आप कम बीमार पड़ते हैं। साथ ही रसदार बेरीज आपको डायबिटीज और हाई ब्लड प्रेशर की समस्या से भी दूर रखती हैं, जिससे आपकी डैमेज किडनी पर किसी भी प्रकार का कोई दबाव नहीं पड़ता। और आपको बता दें कि बेरीज का सेवन किडनी के मरीज कर सकते हैं, लेकिन उन्हें अपनी डाइट में इसको सीमित मात्रा में ही शामिल करना होगा। किडनी के मरीज अपनी डाइट में इस गर्मी में नाशपाती को भी शामिल कर सकते हैं।
क्योंकि इसमें सही मात्रा में पानी होता है जो आपकी किडनी को डिटॉक्स करने में मदद करता है, साथ ही शरीर में पानी की कमी को दूर करता है। तो ये है कुछ फल जो इस गर्मी के मौसम में किडनी के मरीज अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, किडनी के मरीज पूरे दिन में सिर्फ सौ ग्राम फल ही खा सकते हैं। इससे अधिक फल का सेवन उनकी डैमेज किडनी के लिए हानिकारक हो सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आप किडनी की किसी भी समस्या से परेशान हैं तो इसके लिए आप कर्मा आयुर्वेदा उपचार केंद्र में संपर्क कर सकते हैं। कर्मा आयुर्वेदा में कुशल डाइटिशियन मौजूद हैं जो किडनी के मरीजों के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए उन्हें सही आहार की जानकारी देते हैं। अगर आप डायलिसिस और किडनी ट्रांसप्लांट जैसी समस्या से दूर रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप कर्मा आयुर्वेदा उपचार केंद्र से संपर्क कर सकते हैं। अगर आप किडनी की किसी भी समस्या से परेशान हैं तो डिस्क्रिप्शन में नीचे दिए गए गूगल फॉर्म में अपनी समस्या लिखकर आप हम तक पहुंचा सकते हैं। हमारी टीम चौबीस घंटे के अंदर आपसे खुद संपर्क करेगी। आप किसी भी वक्त हमें कॉल कर हमसे संपर्क कर सकते हैं और हमारे एक्सपर्ट से सलाह ले सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो आप इसको लाइक करें, साथ ही इस जरूरी जानकारी को शेयर करना ना भूलें। वीडियो से जुड़ा कोई भी सवाल या सजेशन हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें जरूर बताएं।
जी, क्या नाम है पेशेंट का?
पूनम श्रीवास्तव, वो she is my daughter.
कौन है आपके? अच्छा, तो जब आए थे क्या क्या तकलीफ हो रही थी?
तब साहब तकलीफ तो बहुत तकलीफ थी, उसको पानी नहीं निगल पा रही थी वो।
अच्छा।
हाँ, सात दिन से।
अच्छा।
आज वो दो रोटी खा लेती है।
अच्छा।
हाँ, सेहत में बहुत सुधार है, अपने आप चल फिर लेती है, बहुत सुधार है साहब।
हम्म। और क्या क्या फ़र्क है?
हर तरह से फ़र्क है। लेटरिन सप्ताह भर नहीं और पंद्रह पंद्रह दिन लेटरिन नहीं खाती नहीं थी तो कुछ तो लेटरिन कैसे जाए। आज विधिवत जो है वो चौबीस घंटे में एक बार लेटरिन जाती है, अपने आप खाना खा रही है, फल खा रही है, हर चीज़ पच रही है।
हम्म। हम्म।
दो चार दिन के बाद में कभी कभी वोमिटिंग हो जाती है और कोई तकलीफ नहीं उसको, सब आराम है, बहुत आराम है।
हम्म। ठीक है। ठीक है। तो अभी अ, जब आप अ, कहाँ से आते हैं आप?
हम फर्रुखाबाद से, यू पी से,
यूपी से। फर्रुखाबाद में कहाँ से?
फर्रुखाबाद फतेहगढ़ स्टेशन के पास घर है।
अच्छा, तो जब कितने महीने हुए आपको दवाई स्टार्ट करे हुए अभी?
अभी तो एक ही महीना हुआ, अभी एक महीना हुआ है।
अच्छा, अभी एक ही महीने में इतना रिजल्ट है।
वो जानते नहीं थे कि इसको कोई परेशानी हुई। दामाद जी ने दवा जो है वो एक झोला छाप डॉक्टर उसका आई, उसको हाथ पीस और वो जो है मलेरिया या वो था क्या नाम ये बुखार उखार थे, तो झोला छाप डॉक्टरों से कराने की वजह से जो है गर्म दवाई खाने की वजह से उसके दिक्कत हाँ।
दिक्कत आई हो। चलिए कोई नहीं, आप लग के फॉलो कीजिए जैसे जैसे आपको बता रहे हैं, फिर धीरे धीरे चेंजेस आपको विजिबल और होंगे। ठीक है।